हेलो साथियों, स्वागत है आपका हमारे एक और सेशन में। आज हम बात करेंगे हिमाचल जीके सीरीज की पार्ट नंबर टू की। तो देखिए, इस सीरीज में हम क्या-क्या करेंगे, थ्योरीज करेंगे, थ्योरी के साथ-साथ एमसीक्यूज क्वेश्चंस भी करेंगे जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ये जो हिमाचल जीके है वो कौन-कौन से एग्जाम कवर करेगा, कौन-कौन से एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो सबसे पहले हम, हमारा जो मेन एग्जाम है HPAS Himachal Pradesh administration services, उसको hpallied जो कि आपका एग्जाम आने वाला है उसको कवर करेगा। एचपीपीएससी द्वारा जितने भी एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएँगे वो सारे, एचपीआरसी हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग द्वारा जितने भी एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएँगे वो सारे के सारे, JOA junior office assistant, IT high court clerk की बात करेंगे, एचपीयू क्लर्क की बात करेंगे, Himachal Pradesh पुलिस बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसकी बात करेंगे, और साथ में हम बात करेंगे hpppatwari की। साथ में ही ये इंपॉर्टेंट रहेगा एचपी टेट के लिए और साथ में ही hptgtcommission, इन दोनों एग्जाम्स के लिए भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट यह सीरीज रहने वाली है, HP TET and hptgtcommission। Alright, तो चलिए शुरू करते हैं हमारा वीडियो। देखो, आज हम ज्योग्राफी ऑफ हिमाचल प्रदेश पढ़ेंगे। ज्योग्राफी यानी कि जो भारत का भूगोल है उसके बारे में, भारत का, भारत में हिमाचल प्रदेश का जो भूगोल है, ठीक है, इंडिया में हिमाचल प्रदेश आता है, एक स्टेट है, एक राज्य है। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कि हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा कैसे मिला था, यानी कि हिमाचल प्रदेश फ्रॉम 1948 टू 1971। आज हम भूगोल को करेंगे, इसकी देखेंगे कि किस तरह से लोकेशन है हमारे भारत में। तो सबसे पहले हिमाचल का मीनिंग देख लेते हैं। Himachal means land of snowy mountain. Snowy mountain यानी कि स्नो हो गया हमारा बर्फ, बर्फ से ढके हुए पहाड़ हिम हिमाचल का अर्थ है। हिम जमा अचल, ये दो शब्दों के मेल से बना हुआ है। हिम का मतलब होता है भाई बर्फ और अचल का मतलब होता है पहाड़ या ढका हुआ, बर्फ से ढका हुआ। ठीक बात होगी। तो ये हो गया हिमाचल। एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बताओ भाई हिमाचल प्रदेश दो शब्दों के मेल से बना है, वो दो शब्द कौन-कौन से हैं? तो आपको बात ध्यान में रखनी है, हिम जमा अचल वो दो शब्द है। उसके बाद नेक्स्ट देखिएगा, Himachal Pradesh popularly called abode of gods, देवताओं की भूमि हिमाचल प्रदेश को बोला जाता है। क्या बोला जाता है? देवताओं की भूमि। साथ में देवभूमि के नाम से भी जाना जाता है। और एक और बात, fruit ball of India, Bharat का फलों का कटोरा भी बोला जाता है। तो ये तीनों चीजें आपको ध्यान में रखनी है। कौन-कौन सी? एक तो हो गया देवताओं की भूमि, दूसरा हो गया देवभूमि और एक हो गया fruit bowl of India. Alright, अब एक और पॉइंट रह गया कि the apple state of India, Himachal Pradesh जो है वो भारत का सेब राज्य है। इनकी सबसे ज्यादा सेब, अच्छे क्वालिटी के सेब हिमाचल प्रदेश में उगते हैं और उनका ट्रांसपोर्ट होता है, उनका एक्सपोर्ट होता है। तो हम बोलेंगे कि हिमाचल प्रदेश क्या है, एप्पल स्टेट ऑफ इंडिया है। ऑलराइट, इतनी बात क्लियर हो गई। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आ जाता है। अगर हम इसकी लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड की बात करते हैं, अक्षांश और देशांतर रेखाओं की बात करते हैं, तो हिमाचल प्रदेश जो है वो 30 degree 22 minutes to 33 degree 12 minutes उत्तरी अक्षांश में लाई करता है, उत्तरी अक्षांश में स्थित। ठीक है, अगर हम इस तरह से ग्लोब को देखें, ठीक है जी, ये हमारे पास ग्लोब होता है, इस तरह की लाइंस जो होती हैं वो हमारी क्या कहलाती हैं, देशांतर, और इस तरह की लाइन जो है वो क्या कहलाती हैं, वो अक्षांश कहलाती है। ठीक है, और अगर हम यहाँ पे देखो ये जीरो डिग्री आ गया जिसको हम इक्वेटर बोलते हैं, उसके बाद थर्टी डिग्री आता है, सिक्सटी डिग्री आता है, इस तरह से यहाँ पे नाइन्टी डिग्री आता है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखो जब हम बात करेंगे थर्टी से लेके थर्टी से लेके थर्टी थ्री डिग्री तक, तो यहाँ जैसे कहीं ना कहीं हिमाचल प्रदेश लाई करेगा। तो यही बात इन्होंने बोली है कि it lies thirty degree twenty two minutes to thirty three degree twelve minutes north latitude, उत्तरी अक्षांश। ठीक बात हो गई। अगर हम बात करेंगे कि देशांतर की, लॉन्गिट्यूड की, तो हिमाचल प्रदेश का लॉन्गिट्यूड क्या है, 75 degree 47 minute to 79 degree 4 minutes. अब देखिएगा यहाँ पे फिर से वही बात आ गई, ये आ गया हमारा जीरो, ये हमारा थर्टी आ गया, ये हमारा सिक्सटी आ गया, और उसके बाद यहाँ पे अब हम बात कर रहे हैं कि ये कहाँ से है, 75 डिग्री से लेके कहाँ तक है, 79, 79 4 मिनट तक। तो वो कहाँ आ जाएगा, तो देखो 60 के बाद यहाँ, यहाँ जैसे कहीं पे आएगा 75, 75 से लेके 79 तक इसकी वैल्यू रहती है। तो ये जो है यहाँ पे ठीक बात है। तो इस तरह से जब हम मैप देखेंगे या ग्लोब देखेंगे तो वहां पे हिमाचल प्रदेश के कोऑर्डिनेट्स या लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड इस तरह से दिखाए जाएंगे। तो ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कि बताओ भी नॉर्थ की तरफ हिमाचल प्रदेश का विस्तार क्या है, और अगर हम बात पूछेगा कि ईस्ट लॉन्गिट्यूड, ईस्ट लॉन्गिट्यूड की या लॉन्गिट्यूड की या देशांतर की बात पूछेगा तो आपने बोलना है कि 75 degree 47 minute to 79 degree 4 minutes.
ठीक बात होगी इतनी। चलिए जी, उसके बाद बात करते हैं कि इसका एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड जो है वो कहाँ से कहाँ तक है, यानी कि इसकी ऊंचाई, लगभग ऊंचाई, ऊंचाई की अगर हम बात करेंगे तो हिमाचल प्रदेश की ऊंचाई, एवरेज ऊंचाई, एवरेज हाइट ये साढ़े तीन सौ से लेके सात सौ मीटर है। कितनी? साढ़े तीन सौ मीटर से सात सौ मीटर। एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि बताओ भाई what is the average altitude range of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh की एवरेज औसतन ऊंचाई कहाँ से कहाँ तक है? तो हम बोल देंगे साढ़े तीन सौ मीटर से लेके सात हजार मीटर तक है। अगर अगर हम फीट की बात करते हैं तो 1150 फीट टू बाईस हजार नौ सौ पैंसठ feet, one thousand one hundred fifty feet to twenty two thousand nine hundred sixty five feet. Alright, आगे बढ़ते हैं। अब बाउंड्रीज देख लेते हैं। बाउंड्रीज कहाँ कहाँ पे है हिमाचल की बाउंड्रीज। तो हमने लास्ट लेक्चर में भी देखा था, मैप, मैप में देखा था कि किस किस के साथ हिमाचल प्रदेश की बाउंड्री लगती है। तो सबसे पहले तिब्बत की बात आ जाती है। तिब्बत पूरब में, पूरब में किससे? तिब्बत के साथ अ, हमारी बाउंड्री लगती है हिमाचल प्रदेश की। और ये कैसी है? एक इंटरनेशनल बाउंड्री है। कौन सी है? इंटरनेशनल बाउंड्री। ठीक बात हो गई। और ये तिब्बत जो है वो किसका पार्ट है? अब चाइना का पार्ट है। तो हम बोलेंगे कि हमारी बाउंड्री किसके साथ है? चाइना के साथ है। ठीक है। अब उसी तरह अगर हम उत्तर में बात करते हैं तो उत्तर में जम्मू कश्मीर तथा लद्दाख के साथ हिमाचल प्रदेश की बाउंड्री लगती है। किस किस के साथ? जम्मू कश्मीर और लद्दाख के साथ। और ये दोनों क्या है? यूनियन टेरिटरी है, यूटीज। ठीक। अगर हम पश्चिम की बात करते हैं तो ये वाली साइड हो गई पश्चिम। पश्चिम में पंजाब के साथ बाउंड्री लगती है, तो ये हो गया एक राज्य यानी कि स्टेट जिसके साथ हिमाचल की बाउंड्री लगती है पश्चिम दिशा में। अगर हम दक्षिण पूर्व की बात करते हैं तो ये आ गया हमारा दक्षिण पूर्व। दक्षिण पूर्व में उत्तराखंड के साथ और उत्तर प्रदेश के साथ थोड़ी सी बाउंड्री लगती है। सबसे कम उत्तर प्रदेश के साथ लगती है और उत्तराखंड के साथ तो काफी बाउंड्री हिमाचल प्रदेश की लगती है। और ये दोनों क्या है? ये दोनों के दोनों स्टेट्स हैं, राज्य हैं भारत के। ऑलराइट, अब उसके बाद दक्षिण पश्चिम में हरियाणा के साथ लगती है, तो ये आ गया हमारा दक्षिण पश्चिम। और यहाँ पे कौन सा स्टेट आ जाएगा? हरियाणा, हरियाणा राज्य आ जाएगा। तो ये भी क्या है? एक स्टेट है। तो यहाँ से हमें पता लग रहा है एक कौन सी है? इंटरनेशनल बाउंड्री हो गई। कैसी भाई? इंटरनेशनल बाउंड्री हो गई। फिर उसके बाद दो, दो यूटीज हैं उनके साथ बाउंड्री लग रही है, और बाकी हमारे चार जो राज्य हैं उनके साथ हिमाचल प्रदेश की बाउंड्री जो है वो लग रही है। ठीक बात हो गई भाई इतनी।
नेक्स्ट आगे की ओर बढ़ते हैं। अब बात कर रहा है एरिया ऑफ हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश का एरिया कितना है, क्षेत्रफल कितना है। भाई छोटे एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ दिया जाता है, what is the area of Himachal Pradesh. याद रखना है double five six seven three, double five six seven three, दो बार पांच छह सात तीन, पचपन हजार छह सौ तिहत्तर किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है, जो कि पूरे भारत का 1.7%, एक दशमलव सात प्रतिशत एरिया कवर करता है पूरे भारत का। तो देखो पूरे भारत का क्षेत्रफल कितना हो गया, ये देखो यहाँ पे लिखा है बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ किलोमीटर स्क्वायर। ये क्या है, यह पूरे भारत का एरिया है, जिसमें से हिमाचल प्रदेश कितना कवर करता है, 1.7% ओनली। तो 1.7 प्रतिशत भाग हिमाचल प्रदेश कवर करता है। भाई एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट बात बन जाती है। नेक्स्ट पॉपुलेशन की ओर मूव करते हैं। पॉपुलेशन ऑफ हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश की पॉपुलेशन कितनी है, और मैं बात करूं तो ये 2011 की सेंसस के अकॉर्डिंग है, यानी कि जनसंख्या के अकॉर्डिंग है। ठीक बात है। तो हिमाचल प्रदेश की पॉपुलेशन यानी कि जनसंख्या कितनी आ जाएगी, अड़सठ लाख चौसठ हजार छह सौ दो। कितने लोग रहते हैं भाई हिमाचल प्रदेश में, sixty eight lakh sixty four thousand six hundred two. कैसे याद रखेंगे, अठासठ, चौसठ, साठ और दो, इस तरह से। और ये पूरे इंडिया का कितना कंट्रीब्यूशन है, पूरे इंडिया की अगर हम बात करते हैं तो हिमाचल प्रदेश की population only point seven, point five seven percent है। कितनी है, पॉइंट फाइव सेवन परसेंट। ठीक बात हो गई, जो कि पूरे भारत का पॉइंट फाइव सेवन परसेंट भाग। ठीक है, तो अगर, अगर हम बात करते हैं एरिया वाइज, तो एरिया वाइज हिमाचल 1.7% कंट्रीब्यूट करता है। और अगर पॉपुलेशन की बात कर लेते हैं, जनसंख्या की बात कर लेते हैं, तो ये point seven, point five seven percent contribute करता है। ऑलराइट, चलो भाई उसके बाद आ जाते हैं territory of Himachal Pradesh divided into three zones. तो हिमाचल प्रदेश की जो टेरिटरी है वो कितने भागों में डिवाइड करी गई है, तीन भागों में डिवाइड करी गई है। कितने पार्ट्स में, तीन पार्ट्स में, थ्री जोन्स, तीन क्षेत्रों में। कौन कौन से, सबसे पहले तो आ जाएगा भाई आउटर हिमालय, आउटर हिमालय आ जाएगा। उसके बाद हम बात करेंगे तो इनर हिमालय की बात करेंगे, इनर हिमालय या जिनको हम मिड हिमालय भी बोल देते हैं, मिड हिमालय। और लास्ट में जो आएगा वो आ जाएगा ग्रेट हिमालय।
ग्रेट हिमालय। तो इन तीन जोन्स में हिमाचल प्रदेश को बांटा गया है, आउटर हिमालय, इनर हिमालय और साथ में ग्रेट हिमालय। ठीक है, चलो इनके बारे में भी देख लेते हैं भाई धीरे धीरे से। चलिएगा, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आउटर हिमालय की। आउटर हिमालय जिसको हम लोअर हिल्स भी बोलेंगे और साथ में शिवालिक हिल्स भी बोलेंगे, शिवालिक हिल्स। ठीक है जी। तो देखो इनको शिवालिक हिल्स इसलिए बोला जाता है, शिवालिक का मतलब होता है शिव की जटाएँ, ट्रेसेस ऑफ शिवा, भगवान शिव की जटाएँ, इसलिए इसको क्या बोला, शिवालिक बोला। ठीक हो गया। यह हिमाचल प्रदेश का समतल भाग है। ठीक है जी, समतल यानी कि प्लेन एरिया है, यहाँ पे ज्यादा कौन सा एरिया है, प्लेन एरिया है। ठीक है, इसको क्या बोला जाता है, इसको पुराने समय में मैनाक पर्वत भी बोला जाता था और साथ में मानक, मानक पर्वत भी बोला जाता था। ये बात भी आपने ध्यान में रखनी है, मैनाक और मानक। ठीक बात होगी। अब इसमें कौन-कौन से क्षेत्र आते हैं तो देखिएगा, इसको ध्यान से देखिएगा। एक तो इसमें बिलासपुर वाला क्षेत्र आ गया, हमीरपुर वाला क्षेत्र आ गया, कांगड़ा के कुछ क्षेत्र, कांगड़ा के कुछ क्षेत्र, साथ में ऊना क्षेत्र आ गया, मंडी के कुछ क्षेत्र आ गए, सिरमौर के कुछ क्षेत्र आ गए और सोलन के कुछ क्षेत्र, यानी कि जो निचले निचले क्षेत्र हैं वो यहाँ पे देखने को मिलते हैं। अब देखो कौन-कौन से हैं उनके बारे में भी देख लेते हैं। जैसे कि बात कर लेते हैं चंबा, चंबा के कुछ क्षेत्र यहाँ पे आ जाते हैं, जैसे कि डलहौजी हो गया, या फिर हम बात कर लेते हैं कि आ, हमारा भटियात हो गया, चंबा का भटियात, भटियात वाला क्षेत्र, भटियात वाला क्षेत्र हो गया चंबा का, बिलासपुर हो गया, हमीरपुर हो गया। कांगड़ा के जो पश्चिमी भाग हैं वो वाले हो गए, जैसे कि हमारा शाहपुर हो गया, नूरपुर वाला इलाका हो गया वो वाला, ठीक है, संसारपुर टेरिस, वो वाला सारा का सारा इलाका किसमें आ जाएगा, इसी शिवालिक हिल्स में आ जाएगा, यानी कि जो हमारे आउटर हिमालय है या लो हिमालय रीजन है उसमें आ जाएगा। मंडी में, मंडी में कौन कौन से क्षेत्र हैं, मंडी के क्षेत्र जो हैं वो जैसे कि सरका घाट हो गया, सरका घाट वाला क्षेत्र हो गया, फिर और कौन सा क्षेत्र है, जोगिंदर नगर वाला क्षेत्र हो गया, जोगिंदर नगर वाला क्षेत्र हो गया, सुंदर नगर वाला क्षेत्र हो गया, ये सारे के सारे। सोलन की बात करेंगे तो जैसे अर्की हो गया, अर्की वाला क्षेत्र हो गया, ये आ जाएगा, कुनिहार हो गया, कुनिहार वाला क्षेत्र आ जाएगा, ठीक है। और सिरमौर के भी जैसे कि हमारा पोंटा है, पोंटा वाला क्षेत्र यहाँ पे आ जाएगा। तो ये सारे के सारे क्षेत्र यहाँ पे देखने को मिलते हैं शिवालिक हिल्स में। ठीक बात होगी। और अगर हम इस क्षेत्र में फसलों की बात करते हैं कि कौन-कौन सी फसलें यहाँ पे उगाई जाती हैं, तो बात ध्यान में रखना है मुख्य रूप से, मुख्य रूप से यहाँ पे एक तो धान की फसल उगाई जाती है, ठीक है जी, धान की फसल हो गई। फिर गेहूं, गेहूं उगाई जाती है अभी, ठीक है जी, गेहूं हो गया। मक्की उगाई जाती है, दालें उगाई जाती हैं, दालें, मक्की हो गया, दालें हो गया, ठीक है। सरसों, सरसों यहाँ पे उगाई जाती है। ये मुख्य रूप से फसलें। और फलों की अगर हम बात करते हैं, फल कौन-कौन से फल बहुत ही फेमस है भाई? आम, आम, आम और नींबू, आम और नींबू, ये दोनों फल। सबसे ज्यादा आम कहाँ पे होता है? कांगड़ा में। कांगड़ा में सबसे ज्यादा आम उगाया जाता है। हिमाचल प्रदेश में सबसे ज्यादा आम कांगड़ा में उगाया जाता है, ठीक है, ठीक है जी, इतनी बात हो गई। अब यहाँ पे हमने बात करनी है कि ये जो है इनकी एवरेज हाइट कितनी है, इस क्षेत्र की एवरेज हाइट कितनी है। तो ये साढ़े तीन सौ से लेके पंद्रह सौ मीटर है। कितनी है? साढ़े सौ, साढ़े तीन सौ मीटर से पंद्रह सौ मीटर तक है, ठीक है। और इस, इस क्षेत्र में और क्या-क्या चीजें पाई जा, जाती हैं, आइए वो भी देख लेते हैं। तो देखिएगा, सीमेंट की फैक्ट्री, सीमेंट्स की फैक्ट्री यहाँ पे जैसे कि बरमाणा है, बरमाणा में सीमेंट की फैक्ट्री देखने को मिलती है, जो कि कहाँ पे है? बिलासपुर, बिलासपुर में बरमाणा है, ठीक है। उसके बाद और कहाँ पे, तो सोलन में, सोलन का जो दालड़ा घाट है, दालड़ा घाट, यहाँ पे सीमेंट की फैक्ट्री देखने को मिलती है। और अगर हम राजबन की बात करते हैं, राजबन जो कि कहाँ पे है? सिरमौर में, यहाँ पे भी हमें सीमेंट की फैक्ट्री देखने को मिलती है। तो ये बात ध्यान में रखनी है कि कौन से क्षेत्र में आता है, लो हिमालय रीजन या शिवालिक रीजन में आता है। चलो भाई उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं द लेसर और इनर हिमालय, और इनको हम मिड हिमालय भी बोलते हैं, लघु आंतरिक हिमालय या मध्य हिमालय। अगर हम हाइट की बात करते हैं तो ये पंद्रह सौ से पंद्रह सौ मीटर से लेके पैंतालीस सौ मीटर तक इसकी एवरेज हाइट है, एल्टीट्यूड है पंद्रह सौ मीटर से पैंतालीस सौ मीटर तक। अगर हम फीट में बात कर लेते हैं तो उनचास सौ बीस फीट से लेके चौदह हजार सात सौ पैंसठ फीट तक।
ठीक है, अब देखिएगा इस क्षेत्र में कौन-कौन से एरियाज आते हैं। तो देखो अपर एरियाज, अब देखो हाइट बढ़ रही है तो ऊंचे क्षेत्र आ जाएंगे, ऊंची जगह पे जो क्षेत्र है, जैसे कि तहसील ऑफ पाछड़, पाछड़ तहसील है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। रेणुका तहसील हो गई, ये दोनों तहसीलें किसकी हैं, डिस्ट्रिक्ट सिरमौर की। ये दोनों की दोनों कहां पे आती हैं, इसी, इसी रीजन में आती हैं, इनर रीजन में या फिर मध्य हिमालय रीजन में। ठीक, और अगर हम चचोट की बात करते हैं, करसोग की बात करते हैं, तो ये दोनों किसकी तहसील हैं, ये मंडी जिला की तहसीलें हैं। ठीक है, चचोट और करसोग ये भी इसी क्षेत्र में आती हैं। उसके बाद पालमपुर की बात कर लेते हैं, पालमपुर यहाँ पे आ जाता है। फिर कांगड़ा के जो ऊपरी भाग हैं उनकी बात कर लेते हैं। शिमला के सारे के सारे क्षेत्र इसी रीजन में आते हैं। ठीक है, तो एक बार फिर से देख लेते हैं। अगर हम चंबा की बात करते हैं तो चंबा में भटियात क्षेत्र आएगा। ठीक है जी, चुराह, चुराह वाला क्षेत्र आ जाएगा। ठीक है, भरमौर वाला क्षेत्र, भरमौर वाला क्षेत्र आ गया। फिर मंडी की बात करते हैं, जैसे ऊहल है वहां से स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, ऊहल हो गया, चचोट हमने बात कर ली, करसोग की बात हमने कर ली। और अगर हम देखें कुल्लू, कुल्लू मनाली का क्षेत्र ये भी आ जाता है। और कांगड़ा का जो बड़ा बंगाल वाला क्षेत्र है वो भी यहाँ पे आ जाता है, बड़ा बंगाल। ठीक बात हो गई, चलो जी इतनी बात है। अब यहाँ पे बगीचे लगना शुरू हो जाते हैं, सेब जो है वो उगना शुरू हो जाता है, आड़ू यहाँ पे फल उगाए जाते हैं, पलम, नाशपाती आदि यहाँ देखने को मिलते हैं। साथ में बादाम की, बादाम के पेड़ या हम पौधे भी यहाँ पे देखने को मिलते हैं। ठीक है, अगर हम वृक्षों की बात कर लेते हैं तो वृक्ष, वृक्ष यानी कि पेड़ कौन-कौन से देखने को मिलते हैं इस क्षेत्र में, तो पूछ लिया जा सकता है आपसे। तो देखो देवदार के वृक्ष, देवदार वृक्ष हो गया, फिर कैल, कैल के वृक्ष हो गए, फिर बाण, बाण के बुरांश, ये सारे के सारे पेड़ यहाँ पे देखने को मिलते हैं। ठीक है, अब ये जो, ये जो रेंज है, ये माउंटेन श्रृंखला है, ये दो भागों में डिवाइड करी गई है। एक आ गया हमारा धौलाधार और दूसरा आ गया हमारा पीर पंजाल। कौन कौन सा? धौलाधार और पीर पंजाल। ठीक है, तो ये जो धौलाधार वाला क्षेत्र है, ठीक है जी, कौन सा धौलाधार वाला क्षेत्र है, अगर, अगर हम बात करते हैं तो इसको व्हाइट पीक के नाम से जाना जाता है। आगे देख लेते हैं, चलो भी आ गया धौलाधार माउंटेन रेंज। बात कर लेते हैं 4550 मीटर की एवरेज हाइट है इसकी, यानी कि इतनी ऊंचाई पर यह स्थित है। ठीक है, धौलाधार पर्वत श्रृंखला।
धौलाधार का अर्थ है सफेद चोटी, इसलिए इसको क्या बोला जाता है, व्हाइट पीक भी बोला जाता है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया कि बताइए भाई व्हाइट पीक या सफेद चोटी किसको बोला जाता है। ठीक बात हो गई। अब धौलाधार को मौलाक पर्वत भी बोला जाता है। मौलाक पर्वत ध्यान में बात रखनी है। हमने पहले पढ़ा जो शिवालिक शिवालिक वाला एरिया था, शिवालिक हिमालय था, उसको क्या बोला था, मैनाक बोला गया था या मानक बोला गया था। अब बात आ रही है यहाँ पे धौलाधार पर्वत श्रृंखला की, इसको क्या बोला जाता है, इसको मौलाक पर्वत कहा जाता है। ठीक है, मौलाक पर्वत कहा जाता है। और ये मुख्यतः कौन से जिले में आती है, कांगड़ा जिले में आती है। Dhauladhar is also known as Maulak Parbat mainly in the district Kangra. तो बात ध्यान में रखनी है कि जो धौलाधार माउंटेन रेंज है ये मुख्यतः कांगड़ा में देखने को मिलती है। ऑलराइट, चलो जी आगे देखो, आगे जो आ जाती है पीर पंजाल श्रृंखला, पीर पंजाल माउंटेन रेंज की अगर हम बात कर लेते हैं, इसकी हाइट देखो 4000 से 5000 मीटर बताई गई है। ठीक है, अब देखिएगा यहाँ ये जो है मुख्यतः कहाँ पाई जाती है, चंबा जिला में पाई जाती है। क्वेश्चन पूछा गया है, पूछा गया था कि पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला कौन से जिले में सबसे ज्यादा पाई जाती है, तो आंसर होगा चंबा डिस्ट्रिक्ट या चंबा जिला। And largest range in the lesser और इनर हिमालय, और ये इस यानी कि इनर हिमालय, भीतरी या मध्य हिमालय की सबसे बड़ी श्रृंखला है। ठीक है, यह कुल्लू और लाहौल को अलग करती है। तो ये जो पीर पंजाल श्रृंखला है तो ये किसको किसको, कुल्लू, कुल्लू और किसको, लाहौल या लाहौल, कुल्लू और लाहौल को अलग करती है, कुल्लू और लाहौल को अलग करती है। ठीक है, श्रीखंड के साथ ये मिलती है और बाद में जाके श्रीखंड के साथ ये मिल जाती है। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। ये हो गया हमारा पीर पंजाल माउंटेन रेंज और दूसरी हो गई हमारी धौलाधार पर्वत श्रृंखला। तो ये बातें आपने ध्यान में रखनी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं। अब नेक्स्ट जो बात करते हैं ग्रेटर हिमालय और अल्पाइन जोन की बात करेंगे। देखो अब ये जो है ग्रेटर हिमालय, ये मुख्य रूप से बर्फ से ढका रहता है, यहाँ पे बड़े-बड़े ग्लेशियर्स देखने को मिलते हैं, यहाँ पे बहुत ही कम बारिश होती है और इसको अल्पाइन जोन कहा जाता है, यानी कि यहाँ पे वनस्पति जो है वो बिल्कुल ही कम या जीरो, जीरो के बराबर होती है।
तो ये देखो ग्रेटर हिमालय और अल्पाइन जोन, बृहद हिमालय अल्पाइन क्षेत्र। इसकी एवरेज ऊंचाई जो है, हाइट एल्टीट्यूड जो है वो कितना है, 4500 मीटर से 7000 मीटर है ना, 4500 से लेके 7000 मीटर। अब देखो इस श्रृंखला में जास्कर रेंज जो है वो बहुत ही फेमस है। कौन सी है? जांस्कर श्रृंखला। और यही वो श्रृंखला है जो किन्नौर, किन्नौर और स्पीति को, यानी कि लाहौल स्पीति को किससे अलग करती है? तिब्बत से अलग करती है। ठीक है, किसको? स्पीति और किन्नौर को तिब्बत से अलग करती है। कौन सी रेंज? जास्कर रेंज, जांस्कर श्रृंखला। ठीक बात हो गया। सिल्ला जो कि हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी है वह जांस्कर रेंज में ही देखने को मिलती है, वहीं पर ही यह पाई जाती है। और इसकी कितनी है हाइट भाई? 7025 मीटर शिला चोटी। फिर अगर हम एक और बात करते हैं, रियो फारगिल की बात करते हैं, रियो फारगिल, फारगिल, तो ये भी, ये भी कहां पे है? ये भी यहीं पे है, इसी जांस्कर रेंज में आती है। ठीक है, अब इसमें किन्नौर डिस्ट्रिक्ट आता है, पांगी तहसील ऑफ चंबा डिस्ट्रिक्ट आती है और some areas of Lahaul Spiti, Lahaul Spiti के क्षेत्र आते हैं। तो जांस्कर रेंज में कौन कौन से जिले आ गए भाई? किन्नौर जिला आ गया, लाहौल स्पीति जिला आ गया और चंबा का जो पांगी तहसील है, चंबा जिला की जो पांगी तहसील है वो इसमें आती है। ठीक है, अब यहाँ पे सबसे कम बारिश होती है, वो भी देख ले भाई, सबसे कम बारिश होती है यहाँ पे भाई, होगी ही सबसे कम बारिश। ठीक, उसके बाद और क्या है, यहाँ पे बड़े-बड़े दर्रे हमें देखने को मिलते हैं, पासिस यहाँ पे देखने को मिलते हैं। ठीक है, और यहाँ पे और क्या देखने को मिलता है, एवलांचेस देखने को मिलते हैं, ग्लेशियर्स हिमखंड देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पे दर्रों की बात कर लेते हैं तो कौन-कौन से दर्रे इस क्षेत्र में, इस रीजन में, ग्रेटर हिमालय रीजन या अल्पाइन जोन में देखने को मिलते हैं। तो देखो साच, साच पास हो गया, यानी कि साच दर्रा हो गया, फिर शोबिया दर्रा, शोबिया पास हो गया, ठीक है जी, कुगती, कुगती पास, ये के सारे के सारे कहाँ है? चंबा में है। ठीक है, कहाँ पे? चंबा में है। साच पास, छोबिया पास, कुगती पास। ठीक, उसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं रोहतांग दर्रा, तो वो तो आ जाता है पीर पंजाल में। ठीक है, उसके बाद है बारालाचा दर्रा, बारालाचा ला जो कि लाहौल एंड स्पीति में है। बारालाचा ला दर्रा कहाँ पे है? लाहौल स्पीति में है। हामटा दर्रा आ जाता है अभी, हामटा पास, हामटा पास हो गया, फिर उसी तरह है चंद्रखेरनी पास है, ये सारे के सारे यहाँ पे देखने को मिलते हैं। ठीक, अगर हम ग्लेशियर्स की बात कर लेते हैं तो हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशियर जिसका नाम है बड़ा सिगड़ी, बड़ा शिगड़ी, ये क्या है भाई? ये एक ग्लेशियर है, हिमखंड है, इसी क्षेत्र में देखने को मिलता है। कहां पे है? लाहौल एंड स्पीति में है। ठीक बात हो गई, जो कि बोलते बोला जाता है कि 25 किलोमीटर लंबा है। ठीक है, फिर पार्वती ग्लेशियर है, वो भी यहाँ पे है, मूल किला, मियार ग्लेशियर, ये लाहौल स्पीति के हैं सारे के सारे। तो ये इस तरह से यहाँ पे देखने को मिलते हैं। ठीक, अगर हम बात कर लेते हैं किन्नर कैलाश, तो किन्नर कैलाश भी इसी रेंज में देखने को मिलता है, जो कि कहाँ पे है? हमारे जिला किन्नौर में। ठीक है, तो इस तरह से हिमाचल प्रदेश को तीन टाइप्स में डिवाइड किया गया है। ठीक हो गया, तो ये थी थोड़ी सी ज्योग्राफी। अब नेक्स्ट में हम बात करेंगे आगे आगे के टॉपिक्स की, और बहुत ही इंटरेस्टिंग ये सीरीज रहने वाली है। देखिएगा बहुत ही धीरे धीरे से हम चल रहे हैं। अगर आपने नोट्स बनाने हैं तो नोट्स भी बना सकते हैं, और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर ले। सारे के सारे लिंक्स आपको वहां पे, सारे के सारे पीडीएफ्स आपको वहां पे मिल जाए। ठीक है जी, तो ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।